Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। दोस्तों, आप लोगों को मैं RBL Bank के बाई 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 बोल के पिछले बार क्यों बताया था, क्योंकि देखिए, क्योंकि इसके अंदर जो भी लेवल्स बन रहे हैं 190 210 के लेवल्स बन रहे हैं इसके अंदर। आप लोगों को मैंने चार्ट एनालिसिस करके भी डबल प्रूफ बता दिया था। अब देखिए स्टॉक चले गया 170.65 पैसा, मगर 170 का लेवल यानी सपोर्ट ये ब्रेक नहीं कर पाया। अब हम लोगों का एवरेज हो चुका है, हम लोग किधर भी बाई करें हैं 210 190 किधर भी बाई करें हमारा एवरेज हो चुका है 175 लेवल तक फाइव रुपीज़ के हिसाब से, सेवन रुपीज़ के हिसाब से 172 लेवल, नाइन रुपीज़ के हिसाब से 171 लेवल तक भी हमारे इसके अंदर ओवरऑल एवरेज बन चुके हैं। ओवरऑल एवरेज भी हमारे बन चुके हैं दोस्तों 185 के नीचे फाइव रुपीज़ के हिसाब से, और सेवन रुपीज़ के हिसाब से देखें तो 181 लेवल तक बने हैं। नाइन रुपीज़ के हिसाब से हम लोगों ने इसमें अगर एवरेज किया हो तो 178 लेवल तक इसके अंदर हमारे एवरेज बन चुके हैं। अब देखिए आज के दिन सेवन रुपीज़ और नाइन रुपीज़ के हिसाब से जो भी एवरेज करें सभी लोग प्रॉफिट में थे, और जो फाइव रुपीज़ के हिसाब से एवरेज करें हैं दोस्तों वो लोग ही थोड़े नुकसान में। डरिए मत, आप 190 पे जिधर आप लोगों ने 210 190 जिधर भी बाइंग लिया है, आप 190 195 और टू टू हंड्रेड लेवल तक आप इसके अंदर डबल से ट्रिपल प्रॉफिट के साथ एग्जिट हो सकते हैं मंथली मंथली और वीकली टारगेट्स के अंदर। अब देखिए शॉर्ट टर्म टारगेट्स तो हमारे जो हैं वो पहले से ही हैं 210 और 230 240 लेवल आप लोगों को बताते ही आ रहा हूँ। पर देखिए 210 लेवल अचीव हो रहा है, फिर वहाँ से रिवर्सल हो रहा है, 210 लेवल अचीव हो रहा है, फिर वहाँ से रिवर्सल हो रहा है, हम लोग उसमें ही अटके हुए हैं शॉर्ट टर्म टारगेट्स वाले, ठीक है दोस्तों। और जो वीकली और मंथली ट्रेड कर रहे हैं उन लोगों को डबल से ट्रिपल अपॉर्चुनिटी बार बार मिल रहा है स्टॉक में ट्रेड करने के लिए। ये बार भी वैसे ही हुआ है, हम लोगों ने वैसे ही स्ट्रैटेजी मेंटेन करा है पिछली बार के जैसा भी, ये बार भी हम लोग डबल प्रॉफिट कमाएंगे दोस्तों। थोड़ा सा पेशेंस रख के चलिए। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हैं, अगर आप मेरे वीडियो पहली बार देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल पे दोस्तों, मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन को हिट करके नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए। आज का दिन है दोस्तों tenth September 2020 Thursday. RBL Bank का क्लोजिंग प्राइस है 180.50 पैसा एंड आज इसका डे हाई है 183.85 पैसा एंड डे लो है 177.50 पैसा। अभी भी बता रहा हूं दोस्तों सेवन रुपीज़ और नाइन रुपीज़ के पास जो भी एवरेज करें दोस्तों, अभी के लिए तो नाइन रुपीज़ के पास वाले भी दो रुपये के प्रॉफिट में हैं। अब देखिए सेवन रुपीज़ के हिसाब से हम लोग डेढ़ रुपये माइनस में, अगर हम लोग फाइव रुपीज़ के हिसाब से दो से एवरेज करें हो तो हम लोग अभी भी माइनस में। पर देखिए जो भी 190 के लेवल पे एंट्री करके फाइव रुपीज़ के हिसाब से एवरेज 175 तक भी करे हैं, 183.33 पैसा के पास एवरेज बना है। अब देखिए कल के दिन उसके ऊपर जाने लगा है, जिधर 190 के आसपास बाइंग किया है वही जगह पे हम लोग डबल प्रॉफिट के साथ एग्जिट हो रहे हैं, ऊपर लेवल पे नहीं। अगर ऊपर लेवल पे जो भी लोगों ने एंट्री लिया था 210, 200, 205, वो स्टार्ट जब भी स्ट्रैटेजी बता दिया था मेरे पिछले वीडियो में कि डबल प्रॉफिट के साथ एग्जिट हो, वो लोग भी दोस्तों 200 लेवल के पास के ऊपर जाते हुए देखा आप लोग एग्जिट हो सकते हैं 205, 220 लेवल पे। ठीक है दोस्तों, डोंट वरी। और देखिए पेशेंस रख के चलिए, धीरज रख के चलिए, स्ट्रैटेजी बना के चलिए। आप लोगों को पहले से ही बताते आ रहा हूँ, स्ट्रैटेजी नहीं हो तो भी स्ट्रैटेजी मेरे वीडियोस में आप लोगों को बताते ही रहता हूँ। क्योंकि दोस्तों देखिए हम लोगों ने 210 लेवल पे लिया है, स्टॉक चले गया 170 लेवल, क्या करेंगे हम लोग? क्या 40 रुपीस माइनस में हम लोग क्या स्टॉक को सेल कर देंगे? अगर वो 210 लेवल आए तक रुकेंगे और 210 के लेवल के ऊपर जाता हुआ देख के प्रॉफिट बुक करेंगे, ये तो बेवकूफ़ी हो गई दोस्तों। क्योंकि देखिए अगर एक लेवल पे हम लोगों ने एंट्री लिया है, फिर से वो लेवल पे जाके उसके ऊपर जब स्टॉक जाता हुआ दिखा वहाँ पे एग्जिट करेंगे, ये बेवकूफ़ी होगी, ऊपर से कैपिटल अटक जाएगा और हम लोग के पास कैपिटल नहीं तो दूसरे स्टॉक में तो ट्रेड नहीं कर सकते हैं। अगर कैपिटल ज़्यादा है आप रुकना चाहते हैं तो रुकिए, पर जिसके पास कैपिटल नहीं होता है स्ट्रैटेजी मेंटेन करिए, बैकअप कैपिटल का भी बैकअप कैपिटल लगा के चलिए, डबल से ट्रिपल प्रॉफिट कमाइए। मेरा बोलने का मतलब यही है दोस्तों। अब चलिए आगे चल के बता दूंगा कि चार्ट एनालिसिस करते हुए इसमें लेवल्स किधर बनेंगे, कैसे बनेंगे और इधर हमें कहाँ एग्जिट होना चाहिए।
दोस्तों चार्ट एनालिसिस में जाने से पहले आप सभी को बताना चाहता हूँ, ये मेरा telegram channel है। आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक है, लिंक को हिट करिए और ज्वाइन करिए मेरा telegram channel for intraday live tips and stock market update के लिए। दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादातर सभी को मेल में एक वर्ड भी मिस्टेक हो गया तो मुझे मेल नहीं आएगा, इसीलिए आप सभी को प्रॉब्लम हो रहा था, इसीलिए मैंने Instagram सोशल मीडिया का सपोर्ट लिया है आप लोगों से डायरेक्ट बात करने के लिए। देखिए आपको चैटिंग में भी प्रॉब्लम हो रही है तो आप मुझे आप रिकॉर्ड करके आपके प्रॉब्लम समझा सकते हैं, मैं उसके अकॉर्डिंग आपको बताऊंगा कि स्टॉक के अंदर क्या करना है, क्या एग्जिट करना है, होल्ड करना है, क्या करना है स्टॉक को आपको बताऊंगा। और लाइव मार्केट के अंदर आप मेरे से कभी भी बात कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा एज सुन एज पॉसिबल आपको रिप्लाई देने की। चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं चार्ट एनालिसिस के ऊपर।
दोस्तों आपको Instagram पेज का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए जब स्टॉक लगातार 200 लेवल से नीचे गिर रहा था, 190, 190, 180, 170 लेवल के बीच, देखिए दोस्तों एक हिसाब से एवरेज करिए, क्योंकि देखिए आपने 190 पे एवरेज किया है, फिर से आप करेंगे 187 या 185 या 182 180 ऐसे हिसाब से एवरेज करेंगे तो इधर ज़्यादा से ज़्यादा कैपिटल अटक सकता है। एक बात ऑब्जर्व करिए आप, ठीक है, हमें कैपिटल अटकाना नहीं है, स्ट्रैटेजी मेंटेन करें तो भी कैसे मेंटेन करें कि हम लोग इसके अंदर डबल से ट्रिपल प्रॉफिट के साथ एग्जिट हो जाए, वैसे ही स्ट्रैटेजी मेंटेन करिए। अब देखिए आपने कितना कैपिटल इधर लगा दिया, अगर पर सपोज आप करें हैं तो, नहीं करें हैं तो बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी बात है दोस्तों। ऐसे एवरेज कर रहे हैं तो देखिए कैपिटल अटक जाएगा एक दो तीन चार पाँच लेवल के हिसाब से। अगर हम लोगों ने 210 लेवल पे लिया है, शॉर्ट टर्म के अंदर रिवर्सल जाता हुआ 190 पे एवरेज किया है और 170 पे एवरेज किया है। ये देखिए दोस्तों के हिसाब से तीन बार एवरेज हो रहा है और इधर हमारा सौ रुपये के हिसाब से क्वांटिटी लिए हैं तो इधर ट्वेंटी वन थाउजेंड लग रहा है, इधर नाइनटीन थाउजेंड, इधर सेवनटीन थाउजेंड। कैसे कैसे आप एवरेज करेंगे वैसे वैसे कैपिटल कम लगता जाएगा और एवरेज लेवल भी नीचे से नीचे लेवल का बनेगा। इसके हिसाब से एवरेज करेंगे तो स्ट्रैटेजी काम करेंगी, ऐसे एवरेज काम कर रहे हैं तो स्ट्रैटेजी काम नहीं करेंगे दोस्तों। और एक बात मैं आपको कभी बताता हूँ, शॉर्ट टर्म वीकली में एग्जिट करने के लिए फाइव रुपीज़ सेवन रुपीज़ का हिसाब से एवरेज, इसके हिसाब से भी एवरेज करें तो आप इसके अंदर डबल से ट्रिपल प्रॉफिट में एग्जिट हो सकते हैं। पर ऐसा स्ट्रैटेजी मेंटेन करेंगे तो कैपिटल अटक जाएगा और एवरेज भी आपका नज़दीक से नज़दीक लेवल नहीं बनेगा और हम लोगों को इधर भी पैनिक सिचुएशन बनता हुआ दिखेगा। यही बात मैं आप लोगों को पहले से भी बताना चाह रहा हूँ और अभी भी बता रहा हूँ और बताते ही रहूँगा दोस्तों, हमारा रिश्ता बहुत बड़ा है। चलिए दोस्तों अब देखिए, अब इसके अंदर जो भी मूवमेंट बनता हुआ दिखा, जो भी रिवर्सल बनता हुआ दिखा, हम लोग को इधर जो भी आगे बढ़ता हुआ दिखा स्टॉक, वो पूरा का पूरा रिवर्सल ले चुका है और स्टॉक यहाँ से भी आगे बढ़ता ही रहेगा। एक बात बता रहा हूँ, अगर हम लोग शॉर्ट टर्म टारगेट में ट्रेड कर रहे हैं तो टू टेन पे एग्जिट करेंगे एवरेज करने के बाद भी। अगर आप नॉर्मल प्रॉफिट में भी एग्जिट हो जाना चाहते हैं तो two nought two two hundred level पे भी एग्जिट हो जा सकते हैं। अगर थोड़ा सा ten to fifteen percent profit चाहिए तो भी टू नॉट फाइव पे एग्जिट करिए, पर टू टेन लेवल तो मेरे पहले से पक्का है। अगर one seventy level support break करेगा तो स्टॉक नीचे जाएगा, वरना स्टॉक नीचे जाएगा ही नहीं।
ये मैं टारगेट निकाला हूँ कल मार्केट में ट्रेड करने के लिए। कल के दिन आपको पोजीशन मिल रहा है प्री मार्केट में ही, आप प्री मार्केट पे ही मेरे बाइंग एंड सेलिंग पोजीशन पे ट्रेड कर सकते हैं दोस्तों। देखिए प्री मार्केट में जो नाइन टू नाइन सिक्स के बीच में प्री मार्केट चलता है उसके अंदर मेरे बाइंग के सेलिंग के पोजीशंस आपको दिख रहे हैं क्या, देख लीजिए। अगर मिल रहे हैं तो वही एंट्री ले लीजिए के टारगेट एंड स्टॉप लॉस लगाइए, क्योंकि नौ पंद्रह से लेके नौ तीस तक बहुत वॉलेटाइल होता है। आपको इसके अंदर स्टॉप लॉस हिट हो रहा है, टारगेट हिट हो रहा है, पता चल जाएगा। अगर प्री मार्केट में आपको मेरे टारगेट देखने को नहीं मिले तो अब आप क्या करिए, आप साढ़े नौ और दस बजे के बाद देखिए मेरे लेवल्स मिल रहे हैं नहीं मिल रहे हैं, उसके बाद भी आप मेरे लेवल्स पे टारगेट ट्रेड कर सकते हैं बेफिक्र से दोस्तों। कल मार्केट में ट्रेड करने के लिए आप अभी स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए।